चलिए अब एक Concept Test करते हैं। क्वेश्चन में कुछ सॉलिड्स दिए गए हैं और हमें इन सॉलिड्स को आयनिक, मेटेलिक, मॉलिक्यूलर, कोवलेंट या एमॉर्फस सॉलिड्स में क्लासिफाई करना है। सॉलिड्स जो हमें दिए गए हैं वे हैं tetraphosphorus decoxide, ammonium phosphate, silicon carbide, iodine, phosphorus, plastic, graphite, brass, rubidium, lithium bromide और सिलिकॉन। अब हमें इनको आयनिक, मेटेलिक, मॉलिक्यूलर, कोवलेंट या फिर एमॉर्फस में क्लासिफाई करना है। तो अब आप इस वीडियो को पॉज कीजिए और इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। चलिए अब इसका सॉल्यूशन देखते हैं। सबसे पहले यदि हम इनमें से आयनिक सॉलिड्स को पहचानें तो उसमें वो सॉलिड्स आएँगे जो आयन से मिलकर बने हैं, जैसे अमोनियम फॉस्फेट, अमोनियम और फॉस्फेट आयन से मिलकर बना है तथा लिथियम ब्रोमाइड लिथियम आयन और ब्रोमाइड आयन से बना है। इसके बाद अगर हम मेटेलिक सॉलिड्स को पहचानें तो ये सॉलिड्स खुद मेटल्स होंगे, जैसे ब्रास जो कॉपर और जिंक मेटल से बनता है तथा रुबिडियम मेटल। मॉलिक्यूलर सॉलिड्स में वे सॉलिड्स आएँगे जो मॉलिक्यूल्स से मिलकर बने होते हैं, जैसे tetraphosphorus decoxide P4O10, iodine I2 और फास्फोरस P4। कोवलेंट सॉलिड्स में वे सॉलिड्स आएँगे जिनकी कोवलेंट बॉन्ड से बनी एक बड़ी नेटवर्क स्ट्रक्चर हो, जैसे कि सिलिकॉन कार्बाइड, ग्रेफाइट और सिलिकॉन एटसेट्रा। लास्ट में हम ऑलरेडी जानते हैं कि ग्लास और प्लास्टिक ये सब एमॉर्फस सॉलिड्स होते हैं, ना कि क्रिस्टलाइन सॉलिड्स। इसीलिए एमॉर्फस सॉलिड्स का एक अच्छा एग्जांपल यहाँ पर प्लास्टिक है। इन रेफरेंस क्वेश्चंस को आसानी से सॉल्व कर पाओगे।